हैं वहत्तुब गैस्त विकास एर अधर विडियो आधकी व्यूटोब बड़े ही कमाल की होने वाली है क्योंकि आधकी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा रियलमी नार्जो के बारे में आपको पता यह रियलमी नार्जो ॆ कि upcoming new series जहां पर ना वो कई सारे smartphones launch करेंगे सब उन्होंने officially announce कर दिया है कि Realme का Narzo 10 and 10A आने वाला है जो कि 10,000 रुपे की price range में आएगा आज की वीडियो में मैं इसके रिकाने सारी full specification बताऊँगा और ये भी बताऊँगा कि ये दोनों smartphone एक rebranded smartphone होने वाले है जो कि Realme के ही ना smartphone से जो already launch हो चुके तो आज की वीडियो को आखिरी तक जरूर देखना जादा details जानने के लिए और वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा से काम साथ नीचे जो subscribe बटन दिख रहा है उससे जलती से दबातो इसी तरके exciting and latest videos देखने के लिए तो शुरू करते हैं Realme Narzo 10 and 10A की ना launch date से तो ना यह दोने स्मार्टफोन इंडिया में launch होने वाले है 26th March को जो कि officially confirmed है और जो इनकी pricing है वो है 10,000 रुपे के आसपास Narzo 10 and Narzo 10A यह दोने की pricing ना 10,000 के आसपास होने वाली है और इसके ना इस series पर कई सारे smartphone आने वाले है जो कि एक Poco killer भी हने वाला है जो कि पोको एक्स्ट रिसेंट्री लाउंच वा था एक उससे ना compete करने के लिए भी ना नार्जो series पर एक smartphone आएगा पर वो बात में आएगा आज की वीडियो में बात करते हैं 10A & 10 के बारे में आप बात कर लेते हैं नार्जो 10 & नार्जो 10A कि स्मार्टफोन का एक rebranded version है पहले बात करो नार्जो 10 की यह rebranded version है Realme 6i जो कि मयान मार में लाउंच वा था स्मार्टफोन है जो कि इंडोनेशिया में लाउंच वा था विट ट्रिपल रिफेसिंग कैमरा सो वह स्मार्टफोन का rebranded version है नार्जो 10A और यह अल्मस्ट कंफर्म भी और अफिस्चली कई भी अनौन्स नहीं हुआ है पर यह ना अल्मस्ट कंफर्म है आपना मेरी बात मान सकते हो मैं एना 80% शॉरिटी देता हूं कि 10A and 10 एक rebranded version of realme 6i and realme C3 अब बात कर लेते हैं यह दोने की specification although आपको पता ही होगा पर ना आज वीडियो पूरी देख लीजिए ताकि आपको कोई confusion ना रहे है तो realme 6i यहां फिर मैं कहुँ नार्जो 10 की specification तो इसपर आपको देखने मिलता है 6.5 inch HD plus IPS LCD display with dewdrop notch इसपर आपको 89.8% screen to body ratio देखने मिलता है यहां पर आपको कोई भी full HD plus का display देखने नहीं मिलता है camera's की बात करो तो इसपर आपको 48MP का quad camera setup देखने मिलता है जो primary lens है वो है 48MP secondary camera है 8MP का ultra wide angle camera जो third camera है वो है 2MP का macro lens और जो fourth camera है वो है 2MP का mono lens अब बात करो ना front camera की यहां फिर selfie की तो इसपर आपको देखने मिलता है 16MP का front camera इसपर आपको एक single selfie देखने मिलती है and battery की बात करो तो इसपर आपको 5000 image की battery देखने मिलती है with 18 watt fast charger और यह fast charger आपको बॉक्स प्रेजेंट रहेगा अब बात कर लेते हैं processor की तो इसपर आपको देखने मिलता है latest media tech Helio G80 Octoco chipset जो कि world का first smartphone है जिसमें कि आपको ना Helio G80 chipset देखने मिलता है इसपर आपको ना 8GB RAM & 4GB RAM का variant देखने मिलता है और आपको 64GB of internal memory इसपर आपको Android 10 out of the box देखने मिलता है और इसके pressing 10,000 रुपे के आसपास होने वाली है यह है नार्जो 10 यहां फिर मैंको realme 6i अब बात कर लेते हैं नार्जो 10a यहां फिर ना realme C3 की इसपर भी आपको देखने मिलता है 6.5 inch HD plus IPS LCD display with dew drop notch इसपर भी आपको 89.8% screen to body ratio देखने मिलता है और इसपर भी आपको कोई भी full HD plus का display देखने नहीं मिलेगा इसपर आपको 12MP का triple ray facing camera देखने मिलता है जो जो ना primary camera है वह है 12MP का wide angle camera जो secondary camera है वह है 2MP का macro lens और जो third camera है वह है 2MP का depth sensor Selfie की बात करूँ तो इसपर आपको single selfie देखने मिलती है जो कि है 5MP का front camera इसपर आपको triple ray facing camera देखने मिलता है जहां पर इंडिया में जो realme c3 लांच वा था उसपर आपको dual selfie देखने मिलती थी बैटरी की बात करूँ तो इसपर 5000 एमेज की ना बैटरी देखने मिलेगी with 10W का charger और यह 10W का charger आपको box प्रेसेंट रहेगा बात करें प्रोसेसर की तो इसपर आपको देखने मिलता है MediaTek का Helio G70 chipset जो कि एक octogo chipset है और इसपर आपको 2GB RAM, 3GB RAM और 4GB RAM का ना support देखने मिलेगा यह था एक overall specification of realme 6i and realme c3 यहां फिर मैं कहुँ नार्जो 10 और नार्जो 10A आपको छोटी से वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आते इस वीडियो को लाइक जरू करना इस तरह के और भी वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करना और अगर आपके मन में कोई बीडिया ओटे नार्जो 10A के रिगार्ण निक तो आप हमें कमेंन सेक्शन में पूछ सकते हो और मैं आपको में लगए आगले किस एक वीडियो में